तो माइन करब में जब राद होता है ना तब यहाँ पर अलगी तुम्हेरा डाउन फॉल सुरू हो जाता है जिसको यहाँ पर एक तरफ क्रीपर आ जाता है एक तरफ स्केलेटर एक तरफ जॉम्बी आर सब मिलके तुमको मारते रहते हैं और उसी के साथ को यह मैं गिर जाते हो खाए में गिर जाते हो यहाँ गिर जाते हो वहाँ गिर जाते हो भाई गिरते ही रहते हो इतना उजाला हो जाएगा भाई देखो बाते न सेरी वाले हो सकते हैं बड़े हाँ पर टेक्चर पैक एक नंबर काम करता है टेंसर मतलो तो राइट नाव गाईज हम आ चुके हैं अपने में स्क्रीन में यहाँ पर वर्जन को चेक कर लो एक दिम ऐसा मत बोलना भाई फेक व नहीं होने वाला है तो एकदम चिंता मतलो गाईज बट नाइट विजन पेक का यार एक डिसाइडवांटेज रहता यह बाई यहाँ पर दिन है या रात है वो पताई नहीं चलता हमको और यह पहले ही वार्निंग दे देता हूँ यार रात को चोरे होके मत निकल जाना दिन है या राध है इतना उजला भाई और यहाँ पर तुम अंडर सी भी जा सकते हो अंडर सी भी जाके स्थे मैं यहाँ बहुत चूर्णकुद्धंवारयकि सकते हैं और ये उठाल कर ला यह ब धोई увидya रहते हैं यहां पर यह इतना चुभने लगा हूं सबको और चलो खोद रहे हैं हम बहुत ही अच्छे से खोद रहे हैं भाई यहां पर लाइट का दूरो निसान से कोई नाम नहीं है मैं पेसे लिए बोलूँगा यार माइनिंग कर रहो तो डेफिनेटली इस मोट को लगवा लेना क्योंकि माइनिंग में बहुत ही जादा यहां पर नाइट पोसन भी नहीं लगेगा जादा टॉर्चेस भी नहीं लगेगा बहुत ही ईजी रहता है भाई तब मेरे हिसाब से अगर तुम वर्ट को एक्स्प्लोर कर रहे हो ना भाई तब इन से जादा अच्छा चीज को होई ही नहीं सकता भाई इस मोट को मैं यहीं बोलूँगा तो थोड़ी याड इस वीडियो के लिए हम ग्यारा मिनिट तक वीडियो बनाएंगे यार तो गाइस बाई बाई सायोनारा एंड जैहन